नमस्कार मित्रों फटा फट खबरेंट टीवी 20 न्यूज़ पर लगाता जारी हैं अपने अपने छेत्रों की खबरों को देखने लिए बने रही हमारे साथ स्ञGU期कत्न मूर्चा ब्रेंट विर्योति दीवस पर प्रतेरोत मार्च संपा ग्यापन बद्रानेत्याद की सप्वोस Πब फट जारी है जारा है taken야 या जारी नियूज़ आजकार मं अिसाफटों मुर्दाबाद पर भी लगा मंगाई पर रोग लगाई चाहिए सहीद आपनी मां को संजुक्त किसान मोर्चे की तरफ से आए हुए हैं आज संजुक्त किसान मोर्चे की तरफ से और अखिल भारती जो संजुक्त कंचारी महसंग उसके तरफ से यह आवहन किया गया कि जो पूरे देश में वि इसनिक शेत्र निजी हाथों में कमपनियों के हाथों बेचे जा रहे हैं फुजी पतियों के हाथों बेचे जा रहे हैं इससे देश के जन सामाने को सारी सेवाओं को प्राप करने में बहुत कठिनाई होगी महंगाई बढ़ेगी बेरुजगारी बढ़ेगी प्रष्टाचार i bronze कर्षी का जान वह वापस लिया चाहिए को उन्यद्री को लगस्यार वैंकूं को बिजली को ल आइजि को दूर सन्चार को डीचात को सारे चीज्वों को हातों दीया जा realistically की या जा रहा है। अब हों बनाने की बात कर रहा है और पूरे देश में और आज कार्पोरे पूरेट वीरषी दीष के रूपे हैं यहम लोग पूरे देश में प्रतिरहोध माश्मा निकाल गया है आज उसी परिपेक्ष में आजंगड के सभी साथी कार्पोरेट गुरुदी दिवर्स के बैनर तले यहां आये हैं और राश्पती महोदे को जिलादिकारी महोदे के माध्यम से ग्यापन देंगे और जो देश में कार्पोरेट करण हो रहा है निजी करण हो रहा है सार्दनी जिलादिकारी महोदे के माध्यम से ग्यापन देश में लोगों के पास अधिकार है लेकिन अधिकारों का फायदा उठाने वालों की भी कमी नहीं है सोसल मीडिया पर वार हुए एक वीडियो में टोल विवाद को लेकर एक जिलाजज की जम कर खिल लोड़ा जा रही है वी बाद है कि ये टोल बूत पर जिलाजज अपनी नौकरी की दोंस दिखाती हुए पैसे देने से इंकार कर रहे थे उनकी दलील थी कि वराजस्तान और मंतिपरदेश से उकरा रहे हैं और उन्होंने वहाँ भी टोल नहीं दिया तभी टोल मेनेजर ने आकर उनकी कानून का पार्ट पढ़ा दिया टोल मेनेजर ने आकर उनकी कलास लगा दी टोल मेनेजर ने कहा कि अधिकारों के मताबिक हाई कोड के जजज के लिए टोल देना माब है लेकिन आप डिश्टी कोड से हैं और आपके अपने लेन भी चाम क पढ़ा है आप जरूर अगर नियाए भी भाग सेंट पढ़े होंगे दूर रखो इसको काड़ दूर पीछे जो थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करो हाँ जी बताएं आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है ने मैं बात मताओंगा पहले आप हाँ या ना में जबाब दीजिए आप हाँ या ना में जबाब दीजिए आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है पढ़ा है तो क्या लिखा है उसमें आपके लिए आप पढ़े ही नहीं है सुनिए उच् लोग लेते हो हम आदमी वहोस हो जाता है उसकी आत्मा लाक तो आप अप hon grand किया आपने किनी देर से आपकी घाड़ी खड़ी है क्यों खड़ी है क्यों खड़ी है जब आपको पता है घाड़ी आप कहीं से आरे हैं आपने अधिकारों का गलत-िस्तेमल कर डाला राजिस्तान में आपने अधिकारों का गलत-िस्तेमाल कर डाला कर आई है। डियाकाD financier नहीं करूंगा आप नियमां दॉडरा बीन यह नहीं है नियम में अफरी नहीं आप पेमंट दीजे। है असी मीन देजे। अरे कुछ मिल ला है ठीक है नहीं मिला तो उसको हक के लड़ाई ना लड़ो गलत बात पर भाई आप लड़ रहे हैं आप गलत लड़ाई लड़ रहे हैं क्यों पहले आप पेमेंट देते फिर आप अगर इतने कल्चर दे आप पेमेंट देते उसके बाद आप साइड लगाते चुनिए आप बस कीजिए क्या नाम इनका नाम बताएए आप बस अब बस अब पतन कहां बैठ गए हैं वकाया सच यह है कि बीना आत्मा का आदमी अगर नियाएम बैठे उसको निकाल देना चाहिए दीजे कार दीजे इनको पेमेंट हो गया जाईए अब आप अब बस जाईए आप माफ कीजिए आपने बहुत नुकसान किया गारी वालों का आपका क्यों फाइदा करूं रूल से बढ़के आप हैं क्या आपको भी तो लेटी क रजना पुरस दिख्चक वजलादिकारी से मिलकर कि इनसाप के मांग किये अपनी फरजनों और ग्राम्लों को साथ नायक मौपाने पहुंची रजना ने कहा कि पूलिस मेरे घराकर मार पिटकी है और जब मेरी बेटी वीडियो बना रहे थी तो उसके साथ भी अबदरता कि आई थी जिसमें कई लोग जिल गए थे और वो छोड़कर आ गये हैं उनके ऊपर गुंड़ा एक्ट वगदमा कायम किया गया है जिसकी कहरवाई में जब पुलिस के साथ वहां के महिलाओं ने दुरुभ्यवार किया क्या कुछ कहा पीडित रंजना ने और एसपी आजम ग बंसे सब्सक्राइब क्या परणें ने लिगों को लीक ने खाल यहां रहा है नहीं हमने टाइन के साइड मीलेदें लगे को लड़की यह वीडियो बना रहे है थी बीडियो मोबाय देख लिया उन्होंने लिगें पाल पड़के और इसको भी लात हाथ से माटर लेटें ले आज यहां पर धरना देने आए हैं अच्छा वी दियो भी है जो एक लड़की यहां से ऐसे करके खीची हुई है अशारा मंदस में दिख रहा है और तो क्या चाहिए हम लोग मार खाए है हमको कानून नहीं देगा और आप लोग नहीं करेंगे तो हम अपना धरम बदलेंगे करें कि हमारा वो जो है हमारा निधान करें, समस्या का समधान करें, हमारा सुनवाई करें, यहीं उम्मीद है. इस लोग वेल पर बहार आ गये हैं, और उनके द्वारा लगतार जो मिर्तक वक्ष था, उससे टराया धंकाया जा रहा था, इसमें चालोगला गुंडा एक्ट भी किया गया है, गुंडा एक्ट कर नोटिस तामिल करने, जब चस्वा करने, जब पुलिस गवाँ में गई, तो जो भी आकरामा पक्ष होता है, वो हमेशा पुलिस पर आरोप लगाता है, यह उनका कोई आरोप है, तो लिखेद रूप में दें, उसकी जास कराएगे, ठीक जब जब चालोग ने, आसको बिनाइजिन का टीका हेल्थ सेंटर वदर का आजमगण में लगवाया, उन्होंने मामारे से बचा जा सके, लोगों से उन्होंने अपिल किया कि इस टीका करोन से जरडरने के चरूत नहीं है, आप अपने भी लगवाएं, वो लोगों को भी प्रेद करें, जिससे करोना मामारे से बचा जा सके, खबर आजमगण से है, जहां पुरी देश में दो दिन की बैं मुद्दो को लेकर, उनियाटिट फोरम आफ बैंक यूनिन के निर्देश पर, बैंक करमचारी लाम बंद हो गए हैं, और अपनी माओं को लेकर के सरकर उतर गए हैं, इसके साथ हर जगा धरना अपर दर्थन सुरू कर दिया है, करमचारी निताओं का कहना है कि सरकार कंपनी की भी हरताल है, बैंक करमियों के हरताल के समर्थन में ब्यस्दन करमियों ने भी धरना प्रदर्थन किया, वह किसान मोर्चा ने भी प्रदर्थन किया कि हराष्ट व्यापी हरताल सारवजनिक छेतरों के बैंकों की निजिकरन के खिलाब है, क्या कुछ कहा बैंक करम जिसमें पांच कर्मचारियों की और चार अधिकारियों की यूनियन है ये नव यूनियनों का एक छत्ता है अंब्रेला है जो कि उनाइट फोरम आप बैंक यूनियन इसको बोलते हैं उनकी कॉल पे ये दो दिन की हमारी स्ट्राइक है 15 और 16 मार्च की और आगे जो है अभी 15 16 के बाद 17 तारिको भारती जीवन भीमा निगम की स्ट्राइक है और 18 तारिको जनरल इंसुरेंस कंपनी की स्ट्राइक है ये जो चार दिन की भीमा और बैंकिंग की स्ट्राइक है ये भारत सरकार के निजी करण के विरोध में है और भारत सरकार जो ये निजी करण कर रही है ये सभी बैंकों में से फिलाल और इंसरेंस सेक्टर से अपनी पूजी जो है उनकी कहीं 80% है कहीं 85% है कहीं 65% है वो निकाल करके और वो अपने आकाओं को देना चाहती है वो इस तरह के चीजों में लगाना चाहती है जैसे कॉर्परेट घराने आपने सुना होगा अडानी औ दे करके और यह अपनी पौटी के एजिंडा को सफल करेंगे ताकि यह फिर से पावर में आप आए इन को आमजन में से कोई मतलब नहीं है भारत आपने सुना होगा एक क्रिसी पदान देश है लेकिन इनकों क्रिसकों से मतलब नहीं है आप उपने देखा होगा बैंकों में जाकर कि राश्चेकित बैंकों में कितने गरीब लोग आते हैं जिनके अस्तर को आप समझ सकते हैं आप मेरे समझ से आप अगर मुझे देख रहे होंगे तो आप एक किसी प्राइवेट बैंक में एक सामाने जन जाने की हिम्मत नहीं होती है और अगर प्राइवेट बैंक हो गए हम जैसे जो यह राश्चेकित बैंक है तो एक आम जन जिनके खाते हैं वो बहुत परिशानी में हो जाएंगे और उन खातों को चला नहीं पाएंगे तो यह सरकार पूरी तरह से एक आम जनों को यह परिशान करने की एक उनकी चाल है और इसी के विरुवत में हम बैंक जन इस पर दो दिन के स्ट्राइक में हैं आज यह बैंक करमचारियों की हरताल पूरे देश में दो दिन की स्ट्राइक की काल है 15 मार्च और 16 मार्च की यह सरकार जो एंडिये सरकार है ये सिर्फ बैंकों का निजी करान नहीं कर रही है बलकि जित्ती भी इस देश में पियो सी संस्ताय हैं सबका निजी करान करने की जो है एक निजी करान करने पर तुली हुई है हम इसके विरोध में हमारे संगटन ने दो दिन की काल दी है इसके पहले इस सरकार ने और तमाम संसथाएं ये बंद करने जा रहा हैं इसके विरोध में ये सरकार की विरोध में सब लोग जो है यहां वस्तित है और यह स्ट्राइक की काल है यह सरकार पूजी पतियों की सरकार है और पूजी पतियों का जो अभला करने के लिए कभी बेच रही है कभी भी SNL बेच रही है, कभी रेलवे बेच रही है, कभी किसानों का इत्ता बड़ा 110 दिन से स्ट्राइक चल लई है ये सरकार सिर्फ निकम्मी सरकार है और ये इस देश को बेच डालने पर तुली हुई है हमारे मांगें जो आज चार बैंकों को निजी करण के में ढखेला जा आजमगर जीले के सिधारी थाने भदली बजार में उस समय माहल गर्म हो गया जब पंचाय चुना लड़ने के त्यारी कर रही महिला के पती की एस पी ने सारवजनी करुप से फिटाई की और 9-4 पहिया वाहनों को चीज़ कर दिया नेता ने एस पी पर उत्पलन वक्कार करता हो कि समख्च बेजित करने का अरूप लगाया है गिलवारा के जीता जादो पंचाय चुना लड़ने की त्यारी कर रही है उनके पती सिर्कान त्यादो परिवार को वाहनों के काफिले के साथ 6-3 में पंचा परचार कर रहे थे बदुली बजार के पास काफी संख्या में समर्थक मौशूद थे इसके चलते जाम लग गया इसे दुरान एस पी सुधिर कुमार सिंग पहुँच गया और डियाईजे के सराइमीर थाने के वार्सिक्ति डिक्षिट के सलसे में जा रहे थे जाम में फसने के कारण एस पी आगबा भुला हो गये उन्होंने सिर्कान त्यादों को पास बुलाया और बिना कुछ पूछे पीटना सुरू कर दिया इसके बाद एस पी ने सिधारी थाना पूलिस को बुलाया और मौके पर मौसूद नववाहनों उनके चालकोव प्रत्यासी पति को थाने भिजवा दिया जहां पूलिस ने सभी वाहनों कुछ चीज़ कर दिया पूरे से दिशक ने बताया कि अभी चुनाव के प्रिकरिया सुरू भी नहीं हुई है और पूरे जन्पत में धारा 144 लग हुए उसके बाद भी दस गाड़ियों के उपर हार लाकर सड़ा को घेर कर चल रही थी क्या कुछ का इस बावत इस भी आजमगर ने आपको सुनवाते हैं सर कल नो गाड़िया सीज़ की गए क्या मामला आता है देखें अभी चुनाव की प्रिकरिया सुरू भी नहीं हुई है और प्रत्याशी अपना प्रिचार कर रहे लेकिन धारा 144 लगी हुई है दारा 144 के अंतरगर उसकी धार 144 का पालार होना से लिए जो वहकिल एक्ट है उसके अंदर ये भी है कि कोई भी अपनी गाड़ी के ऊपर माइक नहीं लगाएंगे जो हॉन है वो नहीं लगाएंगे और सभी गाडियों में उपर हॉन लगा हुआ था ये प्रेक्टिस इव रोट पर थी हैं पूरी रोट को घेर कर चल लाई थी जो की किलियर कट 144 को लोंगन है मेरे द्वारा उनको थाने को अवश्चा कर रहे करने हैं तो निर्देश दिया गया था और थाने द्वारा आवश्चा कर वह उसको की गई पुलिस सुभा सेंदुबे द्वारा पुल पुलिस सुभा सेंदुबे ने सुनवाते हैं आपको पुलिस नाइन के बार्सिक नरिक्षण के क्रम में आजमगर माननी जन्पतिन की रटक की गए आपके जहें इसमें माननी जन्पतिन जिक्रम सभी इधायद लिए, मेरिसिस्वार पस्तित थे, अप्ताम साब भी पस्तित थे, आप लोगों से एक सिष्टाचार फ्रेट वार माननी जन्पतिन से उनके छेत्र की या अधर कोई यक्तियत या सार्जिनिक समस्याओं या सुधाओं के बारे में बात्चीत के लिए, सभी लोगों ने जो उनको सुधाओ दे लिए, इसमें सुधाओ दी और कोई ऐसी सोश्चार फ्रेट नहीं बताएगी, जो बहुत ज़ आजमगर के उतरबलिया से खबर है, जहां सासन के निर्दिसा अनुसार साट वर्स जैदिक वेक्तियों, पजितालिस साट के, साट वर्स के कोमारवीड वेक्तियों को COVID-19 वेक्तिनिशन हित एक मार्च 2021 से एक बरिहत कार्कम पूरी जन्पत में चला जा रहा है, इसके अंतर प्रतेक बलाग से 500 लोगों को प्रते दिन टिका लगाने का निर्दिस मिला है, इसलिके लिए पहचान पत्र जैसे अधार कार्ट, वोटर कार्ड या बैंक पासपोग, आईडी प्रूप के लिए जरूरी है, टिका लगने के बाद वेटिंग रूम में 30-45 मिनट आर्विसन रुकने के बाद ही लोग जाने दिया जा रहा है, अधातरोलिया पर लगभग 1500 लोगों का ठीका करन हो चुका है, क्या कुछ का इस बावत सिवा जी, डॉक्टर सिवा जी सिंग अधिक चक ने आपको सुनवाते हैं, कि अगी मार से चला है, Devion वालों को प्रिक लगा रहा है। अग्यों क्यूकों से ओंवरों सborरा यह व्यान करना है अजिक पंदर्व को हम अपने घ्रंइयम लगवा रहा है इसमें कि पूरा टार्गेट पांसो पर डेह लगाना है पूरे जीले में दस अजार लगना है तो इस अपने ब्लाग से पांसो केस पर डेह लगना है इसमें हमें 60 के लिए आधार काड कोई एज पूरूफ आईडी चाहिए जिसमें आपका अधार काड हो सकता है बैंक का पास्वुक भी हो सकता है जिसमें 60 के अबब और या को मार्विड है तो कोई डाक्टर का इस लिए या आधार काड दो नहीं इसके लागने बात का वेटिंग में उसको हम 35-45 मिनट आप जर्वेसर रोम में रुकने के लिक कर रहे हैं उसके बाद फिर हम सेकेंड लोज का डेट अब कर आपके सेचिस में अधेल हो चुका होगा और चल लाए चार्जिगां और चल लाए नहीं कोई इसाए फाई नहीं झाल